ओके, सो now यहाँ पर हम देखेंगे कि हम किसी भी डॉक्यूमेंट को अपडेट कैसे करते हैं। अपडेट करने का दो तरीके हैं हमारे पास। आ, उसमें से पहला तरीका ये है कि आप पहले सबसे पहले आईडी की हेल्प से डेटा को रिट्रीव करो, ठीक है। रिट्रीव करने के बाद रिट्रीव करने के बाद उसको आप चेंज कीजिए एंड चेंज करने के बाद उसको आप अगेन सेव कर दीजिए। ओके, सो ये एक तरीका है। सबसे पहले आप किसी भी आईडी की हेल्प से या किसी की भी हेल्प से, किसी भी एक यूनिक प्रॉपर्टी की हेल्प से डेटा को लेके आइए, डॉक्यूमेंट को लेके आने के बाद उसको चेंज कीजिए एंड फिर से सेव कर दीजिए। दूसरा तरीका क्या है, बिना उसको लेके आए डायरेक्टली उसको अपडेट कर दीजिए। ये दो तरीके हैं। तो जब से जो पहला तरीका उसके पहले बात करेंगे तो एक असिंक फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं। असिंक हमने अगर कहा function and then update, okay, and then इस अपडेट को हम एक आईडी पास करेंगे। आईडी मतलब कि जो जिस यूज़र को आप अपडेट करना चाहते हो, तो हमने यहाँ पर एक यूनिक आईडी है वो पास करेंगे। एंड then यहाँ पर हमने कहा कॉन्स्ट रिजल्ट, अपडेट करने के बाद जो भी रिजल्ट मिलेगा वो। सो हमने यहाँ पर कहा user dot update, user dot find one, find one, find by ID. तो आईडी से मैं सबसे पहले उसको एक्सेस करूँगा। सो यहाँ पर मैंने आईडी पास किया तो उससे मुझे यूज़र ऑब्जेक्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो वो यूज़र मिलेगा, एक प्रॉमिस मिलेगा, तो मैं इसको कहूँगा अवेट, अवेट। सो इससे मुझे रिजल्ट मिलेगा जो भी यूज़र है। अब यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि जो आपने आईडी पास की है वो सही है, अगर रिजल्ट मिल, मिलता है तो सही है, नहीं मिलता है तो हमको अपडेट नहीं करना है। तो यहाँ पर मुझे एक यूज़र मिलेगा ना, यहाँ मैं कंडीशन लगाऊंगा if user, अगर यूज़र है तो ही मैं अपडेट करना चाहता हूँ, अदरवाइज़ मैंने यहाँ पर कहा रिटर्न, तो मैं अपडेट नहीं किया मैंने। अगर यूज़र मिल जाता है तो मैं इसको अपडेट करूँगा। सो मैंने यहाँ पर कहा user dot user dot name equal, मैंने इसका नाम अपडेट किया Virendra, and then user dot dot is admin equal, हमने यहाँ पर कहा ट्रू। ओके now ठीक है, अपडेट कर दिया। अपडेट करने के बाद हमको क्या करना है, इसको सेव करना है। सो हमने यहाँ पर कहा यूज़र डॉट सेव। ओके, सबसे पहले हमने यहाँ पर फाइंड किया, फाइंड बाय आईडी, तो मुझे एक यूज़र ऑब्जेक्ट मिला। यूज़र ऑब्जेक्ट को मैंने अपडेट किया एंड then मैं उसको सेव करूँगा। इस तरह से सेव करने से मुझे एक प्रॉमिस मिलेगा, मैं इसको अवेट करूँगा। सो मैंने यहाँ पर कहा अवेट, अवेट एंड then जो भी मुझे रिजल्ट मिलेगा उसे मैं रिटर्न कर दूंगा। सो या फिर मैं रिटर्न नहीं करता हूँ, मैंने यहाँ पर कहा जस्ट कॉन्स्ट कॉन्स्ट रिजल्ट या फिर अपडेटेड रिजल्ट जो भी होगा, तो जो भी अपडेट किया वो मुझे यहाँ पर मिल जाएगा। नाउ मैंने यहाँ पर कहा लॉग, प्रिंट कर देंगे इसको कंसोल में। तो हमने यहाँ पर कहा रिजल्ट। ओके, now इस फंक्शन को कॉल करेंगे। सो हमने यहाँ पर कहा अपडेट और मुझे यहाँ एक वैलिड आईडी पास करनी है। सो मैं ये फर्स्ट आईडी यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। एडिट पे जाएंगे एंड then इसे कॉपी करेंगे। कॉपी किया तो अभी इसका नाम देखिए, नाउ मैं इसको चेंज करूँगा वीरेंद्र में, ठीक है। ना वापस आते हैं यहाँ पर और इस अपडेट में मैं ये आईडी यहाँ पे पास करूँगा। ओके, ना इसको रन करेंगे। सो क्या होगा, अपडेट होगा ये जो भी यूज़र है और उसका नाम होगा वीरेंद्र, और अभी ये एडमिन फॉल्स है, ये ट्रू हो जाएगा और उसका नाम यहाँ पर चेंज हो जाएगा। जो भी रिजल्ट होगा, अपडेटेड जो ऑब्जेक्ट होगा वो यहाँ पे प्रिंट होगा। ओके, now save करेंगे और वापस आएंगे टर्मिनल में। तो यहाँ पर आप देखो, तो यहाँ पर क्या आया, जो ऑब्जेक्ट है वो अपडेटेड ऑब्जेक्ट हमको यहाँ पर मिला है। ईमेल आईडी वही है, मैंने नाम चेंज कर दिया और एडमिन चेंज कर दिया। ओके, mongodb ओपन करेंगे, इसको रिफ्रेश पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका नाम चेंज हो गया है और is admin equals to true हो गया है। ओके।